omshanti. तीस जून के श्रोधन में सुख स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं कि हर सेकंड के हर संकल्प, हर सेकंड के हर संकल्प का महत्व जानकर जमा का खाता भरपूर करने वाली समर्थ आत्मा भवा। समर्थ मतलब केपेबल आत्मा, शक्तिशाली आत्मा। तो संगम युग पर अविनाशी बाप द्वारा हर समय अविनाशी प्राप्तियाँ होती हैं। अविनाशी प्राप्तियाँ क्या हैं? सुख शांति को जो हम आज स्थूल दुनिया में, फ़िज़िकल दुनिया में ढूंढ रहे हैं, कर्तव्य पूरा करके, प्राप्तियाँ करके, खरीद करके, बना करके, रेनोवेट करके, जो भी कुछ हम कर रहे हैं अपनी लाइफ में या जोड़ करके अपने जीवन में, धन संपत्ति को जो भी, उसको हम कहते हैं कि स्थूल प्राप्तियाँ, जो कि हद की हैं, बेहद की नहीं हैं, और विनाशी हैं, अविनाशी नहीं हैं। तो इसको अंतर को समझना बहुत ज़रूरी है दोनों में। तो सारे कल्प में ऐसा भाग्य प्राप्त करने का यह एक ही समय है, जबकि अविनाशी परमपिता परमात्मा अपने आप से कनेक्शन कैसे जोड़ना है हमें राजयोग के द्वारा सिखा करके, हमें अपना खुद का परिचय दे करके, कितने जन्म लिए हैं, हमारी गाथा, हमारी कथा सुना करके, हमने क्या क्या किया है किस किस जन्म में, और अभी हमें करना क्या चाहिए अपने पिछले जन्मों के पापों को धोने के लिए, वो सब कुछ सिखा करके हमें अविनाशी प्राप्तियाँ देते हैं। अविनाशी सुख, अपन अविनाशी ज्ञान, अविनाशी आनंद, अविनाशी शक्ति, अविनाशी प्रेम। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि आपका स्लोगन है अब नहीं तो कभी नहीं, कि अभी नहीं अगर ये प्राप्त किया, परमात्मा से अभी नहीं लिया और दुनियावी स्वाद में, सेवन में, पदार्थों में, वैभवों में, वस्तु में अगर हम फंसे रह गए और हमने विनाशी प्राप्तियों के पीछे फंसे रहे और अविनाशी प्राप्ति नहीं करी, तो अब नहीं तो कभी नहीं, क्योंकि समय लिमिटेड है ना। जो भी श्रेष्ठ कार्य करना है वह अभी करना है। इस स्मृति से कभी भी समय, संकल्प व कर्म व्यर्थ नहीं गवाएंगे। कि मुझे जो भी करना है इस समय, वो मुझे इस स्मृति से कभी भी समय नहीं व्यतीत होगा हमारा बेकार में, संकल्प हमारे गलत नहीं जाएंगे और हमारे कर्म भी व्यर्थ में नहीं जाएंगे, अगर हमें अभी इस समय की हमें वैल्यू हो तो। समर्थ संकल्पों से जमा का खाता भरपूर हो जाएगा और आत्मा समर्थ बन जाएगी। समर्थ संकल्पों से जमा का खाता भरपूर हो जाएगा और आत्मा समर्थ बन जाएगी। तो समय, संकल्प और कमर और कर्म हमारे जो हैं, समर्थ संकल्पों से सबसे पहला बीज क्या है इसका, इन सब चीज़ों का संकल्प, बोल, कर्म। तो समर्थ संकल्पों से जमा का खाता भरपूर हो जाएगा और आत्मा समर्थ बन जाएगी। तो हमें अपने फोकस करना है हमारे thoughts की क्वालिटीज़ पर और उनको कैसे हम पवित्र बनाते जाएं, कैसे उनको महान बनाते जाएं। और अगर अभी नहीं चेंज किया तो बहुत लंबे समय की प्रैक्टिस अगर नहीं हुई तो फिर लास्ट मिनट पे चेंज नहीं होगा। omshanti.